नमस्कार, आभार, अभिनंदन, स्वागत है आप सभी का। हेलो Money9, मेरा सवाल है मैं मैं हूं विपुल सिंह। इस बाजार में करें तो करें क्या? जी हाँ, सबसे बड़ा सवाल यही आ जाता है। कल हमने देखा कि चीन के अंदर, मतलब इस वीकेंड पे जो है, चीन ने भी ब्याज दरों में कटौती की। अमेरिका से संकेत अच्छे थे, उम्मीद थी बाजार अच्छा खुलेगा, ऐसा ही खुलता हुआ दिखाई दिया और चौबीस नौ सौ छप्पन पे खुलने के बाद चौबीस नौ सौ अठहत्तर तक के हाई लगे, तो एक बार लोग इंतज़ार करने लगे कि शायद पच्चीस हज़ार का आंकड़ा भी पार होता दिखाई देगा। लेकिन उसके बाद बाज़ार में ऊपरी स्तरों पे अभी भी बाज़ार के अंदर वो मजबूती दिखाई दे नहीं रही है। ऊपरी स्तरों से जो फिसलना शुरू हुआ बाज़ार, तो सीधे सीधे चौबीस हज़ार छः सौ उनासी, छः चौबीस हज़ार छः सौ अस्सी के लेवल देखने को मिले। हालांकि उसके बाद एक रिकवरी आई और उसमें हमने देखा कि चौबीस आठ सौ तीस, चौबीस आठ सौ चौवालीस तक के लेवल देखने को मिले, लेकिन अभी भी बाज़ार के अंदर दबाव बना हुआ है। मिड कैप, स्मॉल कैप शेयरों में भी ने भी अपनी मजबूती खो दी है। 120 अंकों की गिरावट चौबीस हज़ार सात सौ तैंतीस, चौबीस हज़ार सात सौ चौंतीस का लेवल देखने को मिल रहा है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी पूरी तरीके से बेयर्स के पक्ष में है। 2016 शेयर ऐसे हैं जो कि गिरावट के साथ कामकाज कर रहे हैं और छः सौ छाछठ शेयर ऐसे हैं जो कि इस समय बढ़त के साथ कामकाज कर रहे हैं। अब बड़ा सवाल जो बना हुआ है वो वही बना हुआ है कि इस तरह के बाज़ार में जब बाज़ार बहुत दायरे में हो, वैसे में क्या करना चाहिए, क्योंकि बाज़ार ना ऊपरी तरफ जो है एक ब्रेकआउट की स्थिति बना रहा है, ना नीचे की तरफ ऐसा लग रहा है कि बड़ी गिरावट आएगी। लेकिन आज के बाज़ार में कौन से ऐसे शेयर हैं, कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जो कि आज थोड़ा सा आउट परफॉर्मेंस दिखाते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो आउट परफॉर्मेंस कोई खास यहाँ पर देखने को मिल नहीं रही है। ज़्यादातर सेक्टर इंडेक्स ऐसे हैं जो कि दबाव में इस समय कामकाज कर रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें कि बैंकों में हम दबाव देख रहे हैं, इसके अलावा IT में जब ज़्यादा दबाव देखने को मिले हैं। हालांकि आपको बता दें कि अब एफ एंड ओ के लॉट साइज़ में भी बदलाव होने की बात हो गई है। अब निफ्टी का जो लॉट साइज़ है वो अब 25 से बढ़कर के 75 हो गया है। बैंकों का, बैंक निफ्टी का लॉट साइज़ जो है वो 15 से बढ़कर के 30 हो गया है। फिर निफ्टी की बात करें तो ये 25 से बढ़कर के 65 हो गया है। मिड कैप निफ्टी की बात करें तो ये 50 से बढ़कर के 120 हो गया है। और निफ्टी नेक्स्ट 50 की बात करें तो ये भी, इसमें भी बदलाव हुआ है और रिवाइज जो मार्केट लॉट हुआ है वो हो गया है अब 25 का, पहले 10 का हुआ करता था। तो ये तमाम वो परिवर्तन हैं जो अब होते हुए दिखाई देंगे। लेकिन इस बीच हम बात कर रहे थे इंडाइसेस की। इंडाइसेस की बात करें तो अभी IT में हम देख रहे हैं एक परसेंट से ज़्यादा की गिरावट है। इसके अलावा बात करें Metal शेयरों में डेढ़ परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है। आ, साथ ही साथ पीएसयू बैंकों में दबाव लगातार बना हुआ है, एक परसेंट से ज़्यादा की गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। ऑयल एंड गैस सेक्टर भी जो है आज दबाव में दिखाई दे रहा है एक परसेंट के आसपास की। तो कोई भी सेक्टर ऐसा, कोई भी सेक्टर इंडाइसेस ऐसा नहीं है जिसमें कि हम देख रहे हो कि हरा निशान हो, सभी में लाल निशान देखने को मिल रहा है। और सबसे ज़्यादा पिटाई जो है वो देखने को मिल रही है वो IT हो, प्राइवेट बैंक हो। रियल्टी इंडेक्स में आज एक परसेंट के आसपास का दबाव देखने को मिल रहा है। इसके अलावा FMCG में सवा परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। जो सेक्ट, जो शेयर जो थोड़ा सा आउट परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं उसमें हम देख रहे हैं अंबर इंटरप्राइजेस शामिल है ग्यारह सवा ग्यारह परसेंट ऊपर, टाटा केमिकल में ग्यारह परसेंट की तेजी है, तेजस नेटवर्क नौ सवा नौ परसेंट ऊपर कामकाज कर रहा है। इस गिरते बाजार में भी ये शेयर ऐसे हैं जो कि आउट परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प में भी हम देख रहे हैं साढ़े छः परसेंट की मजबूती है। क्रिसिल करीब पौने छः परसेंट ऊपर कामकाज कर रहा है। इंडिगो पेंट्स की बात करें तो यहाँ पर करीब पाँच परसेंट के आसपास की मजबूती यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसके अलावा मझगांव डॉक लगातार आउट परफॉर्मेंस दिखाते हुए और आज भी साढ़े तीन परसेंट ऊपर है। आज इस पर डिटेल में बातचीत करेंगे और ये भी समझने की कोशिश करेंगे क्या डिफेंस शेयरों में कुछ ऐसे इंडिकेटर मिल रहे हैं जिससे कि यहाँ पर जो है मजबूती जो है देखने को मिल सकती है। चलिए आज के खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रवि जी आपका स्वागत है। सबसे पहले तो बाजार पे आपकी राय, इस बाजार में करें तो करें क्या, क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं कि बाजार के अंदर आज भी मजबूती के साथ खुला बाजार, बहुत सारे ऐसे इंडिकेटर थे जो कि पॉजिटिव थे, लेकिन उसके बावजूद बाजार ऊपरी स्तरों पर टिक नहीं पाया। आपकी टिप्पणी?
फ़िलहाल तो विपुल जी बहुत बहुत धन्यवाद मुझे यहाँ बुलाने के लिए। और एक बात और कहूँगा कि आप जिस इतनी देर से आप जो कमेंट्री बता रहे थे मार्केट को लेकर के, मुझे एक चीज़ समझ में आ गई कि देखिए इस कई बार ऐसा होता है मार्केट में कि आपको बहुत चीज़ें करने के लिए मिलती हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है आपको करने के लिए कुछ नहीं मिलता है, आप सिर्फ मार्केट को दूर से देख रहे होते हैं। तो आप भी शायद मेरी इस बात से यकीन रखेंगे कि इस समय मार्केट में सिर्फ दूर बैठ के देखने लायक सिचुएशन ज़्यादा है।
बिल्कुल देखने लायक ही स्थिति है बन रही है इस समय, क्योंकि कुछ भी करने लायक नहीं है। सुबह लगता है कि बाजार तेज रहेगा, फिर बाजार जो है दोपहर होते होते गिरने लगता है। जब लगता है बाजार गिर रहा है तो फिर बाजार निचले स्तरों से रिकवरी दिखा देता है। तो ऐसे में करें तो करें क्या?
देखिए ऐसे में करे तो करे क्या, ये तो आपने आंसर दे ही दिया कि थोड़ा सा मार्केट को यहाँ पर देखिए, वॉच करिए, अग्रेसिव मत जाइए। अब स्टॉक स्पेसिफिक रहते हैं। देखिए पहला मैं आपके विपुल जी, मैं आज ना मार्केट पे व्यू इसलिए थोड़ा सा डिफरेंट टाइप से देने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि इस समय मार्केट पे ट्रेड नहीं इनिशिएट करना है, इस समय आपको पेशेंस इनिशिएट करना है, आपको स्ट्रैटेजी बनानी है, आपको आ, मार्केट में डटे रहना है, पैनिक नहीं होना है, सिचुएशन से घबरा कर बाहर नहीं निकलना है। इस बात पे ज़्यादा ध्यान देना है कंपेयर टू कि आप किसी स्टॉक में प्रॉफिट आ जाएं। मैं आपको पिछले दो महीने के ट्रेड के थोड़े से एग्जाम्पल देता हूँ।
आप बिलीव करिएगा कि किसी जब मार्केट ने ही रिटर्न नहीं दिया है तो किसी के भी पोर्टफोलियो में आपको लगता है कि रिटर्न मिला होगा, क्योंकि आपकी बास्केट जो है वो एक स्टॉक से पाँच स्टॉक तक हुई, पाँच से पंद्रह स्टॉक तक पहुँच चुकी, लेकिन लॉस तो सब में दिखाई दे रहा है। यही सच्चाई है और इस सच्चाई के तहत कई बार आप लोग जोश में आ जाते हैं, स्टॉक पे ज़्यादा कुछ खरीदारी कर लेते हैं, बहुत अग्रेसिव आप लोग बाय करना शुरू कर देते हैं। तो मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ, इसीलिए आपको कहूँगा कि यहाँ पर आप पेशेंस दिखाने की ज़रूरत है, अग्रेसिव कूदने की ज़रूरत नहीं। और आपको एक चीज़ बहुत क्लियर मैं बता दूँ, दिवाली तक आप अगर ये सोचते हैं कि मार्केट में कुछ आप बहुत बड़ा गेन कर पाएंगे तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है, आपको कुछ खास मिलने वाला नहीं है। इनफैक्ट अब आप जो मैं आज बता रहा हूँ इस चीज़ को नोट कर लीजिए, मार्च या फिर फरवरी के फर्स्ट फरवरी तक जब तक आप बजट एक्सपेक्टेशन यानी पंद्रह जनवरी के पहले मार्केट में कोई अप ट्रेंड नहीं आने वाला, कुछ नहीं होने वाला, मार्केट यहीं खड़ा रहेगा, थोड़ा बहुत ऊपर चढ़ेगा। यही होगा जो आज विपुल जी ने इतने बढ़िया तरीके से बताई, कुछ चढ़ता है फिर गिर जाता है, कॉन्फिडेंस लूज कर जाता है। तो इस समय ज़रूरत क्या है आपको एकुमुलेट करने की, मार्केट को समझने की। लेवल्स की हम चर्चा करेंगे, पहला लेवल की चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि अब निफ्टी है तो ट्रेड तो करना है, लॉजिक तो लेना ही है। देखिए निफ्टी का पहला टारगेट है 24,500, दूसरा टारगेट है 24,300 और ये आने वाले हफ्ते महीने के अंदर दिखाई दे जाएंगे। अब कितना जाएगा, 25,200-300 के ऊपर मार्केट सस्टेन नहीं करेगी। अगर अचानक से रैली आ जाती है तो वो उतनी ही खतरनाक होगी जितना आज मॉर्निंग खतरनाक दिखाई दिया था।
हम्म।
तो आपको करना क्या है, स्टॉक पहली बात है अग्रेसिव होके एवरेज नहीं करना। जिन स्टॉक्स को आपने फंडामेंटली ले रखा है, रुके हुए हैं, नुकसान दे रहे हैं, उनको थोड़ा सा एकुमुलेट करिए, फंडामेंटल अच्छे हैं, रिटर्न आएंगे। पूरे मार्केट ने ये जितने भी आप देखते हैं ना, ये इन्फ्लुएंसर हैं, सबसे ज़्यादा मैं तंग इन्फ्लुएंसर से हूँ, दिखाएंगे ये स्टॉक। मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, किसी ने इन्फोसिस के बारे में, मैं एक एग्जाम्पल इन्फोसिस का ही पहले ले रहा हूँ विपुल जी।
जी।
क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि आप यहाँ Money9 पर आते हैं सोल्यूशन के लिए। ये कोई वो चैनल नहीं है जहाँ पे कि हमने दो बाय कॉल, एक बाय दिया एक सेल दिया और शाम को झंडा गाड़ के विपुल जी भी चिल्ला रहे होंगे कि देखा हमने मार्केट का आधा सेल हो जाएगी और यही करना चाहिए। बड़े-बड़े ज्ञान मिल रहे हैं बहुत से चैनल्स पे, आप भी देख रहे होंगे।
बिल्कुल।
यहाँ वो ज्ञान नहीं देते भैया, आपका पोर्टफोलियो है, हमें आपके पोर्टफोलियो की चिंता है। जितना दर्द आपको होता है लॉस पे, उससे कहीं ज़्यादा दर्द हमें और विपुल जी को दोनों को मिलकर होता है। तो आपको ज़रूरी है कि यहाँ पर मार्केट को समझें। अब आ जाते हैं निफ्टी के लेवल्स को। मैंने जैसे बताया चौबीस तीन सौ आएंगे। अब आप पेशेंस बनाकर बैठिए, नहीं तो आज फिर खरीद लीजिए, कल फिर लॉस देख लीजिए, यही सिचुएशन रहेगी। तो अपने को एकुमुलेट बहुत रुक रुक कर करना है, थोड़ा टाइम देना है। अगले तीन चार महीने के कमिटमेंट्स अगर आपने कर रखे हैं पेमेंट के, तो उनका इंतजाम देख लीजिए, थोड़ा मार्केट पे रिस्ट्रिक्ट होकर ट्रेड करिए। ये सजेशन अभी के लिए। फिलहाल ट्रेड जैसे जैसे मिलते रहेंगे इंट्राडे के हिसाब से, एकुमुलेशन के हिसाब से हम लोग आगे लेते रहेंगे।
जी चलिए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। बड़ी संख्या में दर्शकों के सवाल हैं और लोग काफ़ी असमंजस की स्थिति में हैं और बहुत लोग काफ़ी परेशान भी हैं। पहले दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नमस्कार सर, अरमान जी नमस्कार।
नमस्कार सर, नमस्कार।
कैसे हैं अरमान जी, कहाँ से बोल रहे हैं?
सर इस टाइम बहुत ही लॉस में है और बिजनौर से बात कर रहा हूँ।
बिजनौर से बात कर रहे हैं। आप ही नहीं सर, बड़ी संख्या में रिटेल निवेशक जो है वो इस समय परेशान है, बात सही है। बाजार में कुछ समझ में आ नहीं रहा है। बताइए आप कहाँ परेशान पर हैं, कहाँ परेशानी में हैं?
सर वेदांता के शेयर है एक हज़ार चार सौ चौरानवे के रेट पर।
चार सौ चौरानवे पे आपने वेदांता ले रखे हैं, कितने समय तक होल्ड कर सकते हैं?
सर एक से दो महीना होल्ड कर सकता हूँ।
एक से दो महीने, यानी कि बीस रुपये का नुकसान आपको, जी जी, बीस रुपये का नुकसान आपको हो रहा है। लेकिन अभी के माहौल में एक दो महीने में क्या ये भाव आ जाएंगे? आ भी सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी मतलब जिस तरह की वोलेटिलिटी है उसमें कुछ भी कहना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन इन सब के बीच में वेदांता पर ही अनवर शेख साहब का भी सवाल है। उन्होंने चार सौ उनहत्तर पर ले रखे हैं रवि जी, और इन्होंने चार सौ चौरानवे पे ले रखे हैं। अनवर शेख साहब मुनाफे में है, ये लॉस में है। नज़रिया जो है इनका लंबा नहीं है। आपकी टिप्पणी क्या होगी वेदांता को लेकर के?
देखिए, मैंने यही चीज़ अभी विपुल जी पूरे जो मार्केट में आपने जो समरी बनाई थी, मैंने उसको और समरी करने की कोशिश करी कि देखिए पूरे मार्केट में कहीं रिटर्न नहीं है, मतलब आने वाले एक पिछले एक महीने से कोई रिटर्न नहीं, इसलिए आप लॉस में हैं। लेकिन इससे आप बहुत डिप्रेस हो रहे हैं सर, थोड़ा जवान होके बोलिए, चढ़ के बोलिए, नुकसान है, बीस रुपए का ही नुकसान है, रिकवर हो जाएगा, बढ़िया प्रॉफिट आएगा। कहाँ पर अब खरीदना है बस इसकी चिंता करिए, और कहाँ तक जाएगा इसकी चिंता रखिए। बीस रुपए का नुकसान है अभी आपको, लेकिन ये नुकसान थोड़ा बढ़ेगा और करीब चालीस रुपए तक आपका ये नुकसान बढ़ जाएगा। यानी कि जो बाइंग लेवल फिर से बनते हैं वो बनते हैं चार सौ बीस, चार सौ तीस के पास। लेकिन आपने तीन महीने का नज़रिया रखा है, देखिए तीन से छः महीना कर लीजिए, <clears throat> क्योंकि छः महीने से पहले रिटर्न अभी नहीं आएगी। लेकिन ये भी मैं श्योर हूँ कि वेदांता जैसा स्ट्रॉन्ग शेयर 530, 550 के लेवल बड़ी आसानी से दे सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये लॉन्ग एक्युमुलेशन है, थोड़ा दिन पेन में रहेगा, लेकिन आप इसको बेच के क्या खरीदेंगे, कोई ऐसा पेनी स्टॉक खरीद लेंगे फिर फंस जाएंगे। तो बेटर है थोड़ा बने रहिए, पैसा आपका सेफ है, पैसा कहीं नहीं जाने वाला, धीरे धीरे वापस से स्टॉक देगा रिटर्न, लेकिन वो अपने समय के साथ देगा और समय में आपको छः महीने वेट करना पड़ेगा।
छः महीने वेट करना पड़ेगा। अनवर शेख साहब का वेदांता पर सवाल था, उन्होंने एक सवाल और भेजा है जोमेटो पर, और इनका सवाल के साथ साथ इनकी टिप्पणी है। कह रहे हैं कि ज़िंदगी और शेयर मार्केट एक जैसे हैं, अप एंड डाउन आते रहेंगे, बस हमें रुकना नहीं है। कह रहे हैं सर जोमेटो में दो सौ बासठ पे लिए हैं, इनमें मुझे और ऐड करना है, नज़रिया पाँच से सात साल का है। तो अभी आपने ऐड करने के लिए मना किया है, क्या जोमेटो ऐसा शेयर है जिनमें ऐड कर सकते हैं या फिर अवॉइड करना चाहिए अभी?
देखिए, इन्होंने शायरी के माध्यम से भी विपुल जी आपको याद दिलाने की कोशिश की है कि मार्केट क्लोज होने से पहले आपको ढूंढना है कि आज के इस माहौल में क्या फिट बैठता है। और आप तो भगवान की तरफ से हमारे अमिताभ बच्चन हैं जो कि कृतज्ञ हैं इस चीज़ों से, तो उसको देख लीजिए।
अरे नहीं नहीं सर, जी जी
मैं इसलिए ऐसी बातें कर रहा हूँ, थोड़ा सा मार्केट में इस समय टाइम एंजॉय करिए।
बिल्कुल।
और रही बात देखिए जोमेटो, आज जो बड़ी बात बता रहा हूँ, आज से पहले जोमेटो के थोड़ा पीछे चलते हैं। आज टाइम लेके थोड़ा सा बताते हैं क्योंकि जोमेटो बहुत लोगों ने खरीदा होगा। हम्म। जब तक ऑर्डर कर रहे थे तब तक ठीक था, जिस दिन से ऑर्डर के साथ शेयर खरीद लिया नुकसान देना शुरू हुआ, बीच में कुछ प्रॉफिट आया तो निकल नहीं पाए। आपको बताऊं ये शेयर वापस से एक सौ पचास रुपये रह जाएगा। एवरेज आपको करना है कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पहले समझिए, पहली बार जब ये स्टॉक आया तो अपने आईपीओ प्राइस से भी इतना नीचे आ गया। उसके बाद आपने देखा होगा कि आजकल ये जो इंस्टा, यूट्यूब, Facebook, रील, इसके फैशन आए, उस पर बड़े-बड़े बातें करते हुए एमडी साहब इसके नज़र आए। उन्होंने बड़ी-बड़ी बातें करी, मार्केटिंग बढ़िया करी, आपको चिपकाया, आपने उठाया, स्टॉक उठा, लेकिन प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। तो पहला तरीका यही है कि इस स्टॉक के फंडामेंटल अभी भी पुअर हैं। लॉस से सिर्फ कंपनी प्रॉफिट की तरफ आई है, लेकिन उतना प्रॉफिट नहीं आया कि स्टॉक के वैल्यू यहाँ पर बढ़ सके। ओवर प्राइस चल रहा है, एक सौ पचास रुपये का प्राइस आएगा। अगर आप दस, बीस, पचास रुपये लॉस में हैं तो भी काट लीजिए, और नहीं हैं तो मत लीजिए, अभी स्टॉक को गिरने दीजिए। कम से कम एक सौ पचास से एक सौ साठ जो प्राइस चल रहा है देख लीजिएगा, यही आएगा। दो सौ बहत्तर रुपये पे मैंने इसको निकलने की राय दी थी आप लोगों को, और अगर नहीं निकले हैं तो फिर से निकल जाइए। अब जब सात साल की बात की है तो मुझे एक याद आता है स्टॉक, एक क्या बहुत याद आते हैं। पहला स्टॉक है आईओसी, सात साल के लिए लेना है, क्या बढ़िया स्टॉक है। दूसरा स्टॉक है गेल, सात साल के लिए लेना है, लीजिए, क्या दिक्कत है। एसआईपी के तरीके से लीजिए। बच्चा भी आपका कहेगा कि मेरे पापा ने जो गलती करी थी उससे मैं करोड़पति बना। ऐसी गलतियां करिए, ऐसी गलती मत करिए कि कहे पापा ने जोमेटो लिया था, ना तो आज उससे सब्जी आ पा रही है और ना आज उससे खाना आ पा रहा है, और जो पैसा बचा था वो भी डुबा दिया। ऐसा मत करिए।
ऐसा मत कीजिए। चलिए इस बीच सुनील बिष्ट जी का सवाल लेते हैं। कह रहे हैं नमस्ते विपुल जी, नमस्ते रवि जी, मैं मुंबई से हूँ और IRFC मैंने एक सौ इक्यावन रुपये के भाव पर सौ शेयर लिए हुए हैं और ये जानना चाह रहे हैं आपकी राय चाहिए। लंबी अवधि का इनका नज़रिया है और अभी अगर हम देखें तो IRFC की बात करें तो सर बीच-बीच में एक रिकवरी आती है, ख़ासतौर से RVNL में। हालांकि आज ठंडा पड़ा हुआ है रेलवे पैक, एक सौ पैंतालीस, एक सौ छियालीस के आसपास चल रहा है। IRFC तो है ही है, लेकिन साथ साथ RVNL में जो रैली आ रही है कई बार उम्मीदें जो है वो थोड़ी बहुत जगाती है कि शायद यहाँ पर जो है फिर से अच्छे दिन आने वाले हैं। अभी क्या लग रहा है आपको, आ, क्या करना चाहिए? IRFC एक सौ छियालीस के आसपास चल रहा है, RVNL चार सौ अड़सठ, दोनों में ही पौने दो परसेंट की गिरावट है। इरकॉन में थोड़ा ज़्यादा है, ढाई परसेंट के आसपास की। लेकिन IRFC पे सवाल है, लेकिन रेलवे पैक पे आपकी राय अभी क्या चल रही है?
बहुत अच्छा सवाल है और मैं आपसे कहूँगा कि विपुल जी रेलवे के साथ डिफेंस को ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैंने अभी रिसेंट एक वीडियो भी रिलीज़ किया है डिफेंस काउंटर और रेलवे काउंटर की स्ट्रैटेजी के ऊपर, जिससे कि आपके भी इस प्रोग्राम में चर्चा हो सके।
जी।
और मैं आपकी बैक एंड टीम, चूँकि देखिए कैमरामैन साहब भी यहाँ पे हैं, पीछे से एडिटर टीम भी देख रही है, वो लोग इस चंक को काट के अलग से अपलोड कर देंगे, जिससे कि आपको बहुत आसान होगा। पहले आ जाते हैं रेलवे काउंटर की बात करते हैं। देखिए एक चीज़ समझिए, इस समय रेलवे काउंटर में कोई नई खरीदारी करने के लिए सिर्फ तीन स्टॉक दिखाई दे रहे हैं। उन स्टॉक का नाम लूंगा लेकिन थोड़ा लेट लेता हूं, पहले समझिए, लॉजिक समझिए क्यों।
फरवरी तक वापस से रेलवे स्टॉक और डिफेंस स्टॉक में चमक आएगी, तो डिफेंस की चर्चा बाद में, यहाँ पर रेलवे को समझते हैं। अब आ जाते हैं कि आपको कहाँ खरीदारी नहीं करनी है, अभी थोड़ा रुकना है। वो है पहला स्टॉक जो आपने बताया वो RVNL ही है। RVNL पे थोड़ा रुकना है, गिरावट में कितना आ जाएगा, कहाँ पर एकुमुलेट करना है, उसकी पहली जो कॉल देखते हैं तो मुझे आता है कि 440, 430, 420, ये तीन चार प्राइजेस मैंने जो बताए हैं ना, ये शुरुआत के हैं, एंड नहीं है। मतलब यहाँ से एंट्री करने की सोचेंगे तब तक कोई एंट्री नहीं। पहला स्टॉक जो बाय के लिए अच्छा लग रहा है, रेंज जो मैं बता रहा हूं उसका ध्यान रखिए, आज रेंज नहीं है छोड़ दीजिए। 140-45 रुपए के पास चल रहा है आपका IRFC, इस समय करंट मार्केट प्राइस 145 है। वेट करिए, 135 से 140 के बीच में, 41 के बीच में भी अगर आप खरीदारी एकुमुलेशन करते हैं अच्छा है, 175 के टारगेट आएंगे। दूसरा स्टॉक बात करते हैं टैक्स रेट, टैक्स इंफ्रा। यहां पर आप आ जाइए वापस से, आप बाय की पोजीशन यहां पर ले सकते हैं। 110, 105, 112, 115, ये जो लेवल्स बता रहा हूं ना इसको नोट कर लीजिए, नहीं है तो चैट पे आप लोग डाल दीजिए, दूसरों का भला हो जाएगा। यहां पर लीजिए स्टॉक को, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा ज़्यादा दिन लेना पड़ेगा, यानी कि एक फरवरी तक, मैं अभी से बता रहा हूँ फरवरी का टारगेट दे रहा हूँ, ये रेट नोट करिएगा, फरवरी में कंपैरिजन भी करूंगा, नुकसान अगर आया तो भी और फायदा आया तो भी, कितना फायदा आया कितना नुकसान आया उसकी चर्चा करेंगे, पोर्टफोलियो रीस्ट्रक्चर करेंगे।
जी।
एक रीस्ट्रक्चर स्टॉक बताता हूँ, मेरे को सब लोग बोलते हैं इरिकॉन पे मैं भी फंसा हूँ, आप भी फंसे, मतलब मेरा, मैंने पर्सनल नहीं ले रखा, लेकिन मैंने कॉल तो दे रखी है, दो सौ साठ पैंसठ रुपए पे दे रखी है, दो सौ सत्तर पे भी दे रखी है, बहुत से लोगों ने तीन सौ रुपए पे खरीदा है, टारगेट इस समय दो सौ बीस आ रहा है, रिस्क इसका दो सौ बीस पे बहुत कम है, लेकिन मैं यहाँ से अपनी चाल बदल रहा हूँ। चाल बदलने का मतलब है कि जिनके पास इरिकॉन है वो लोग टेक्स इंफ्रा और IRFC पे अपनी पोजीशन सेम चेंज कर लीजिए। पहला, वहां पर आपको दो क्वांटिटी मिल जाएगी, यहां पर एक क्वांटिटी है, तो ये चेंज कर लीजिए, स्विच कर लीजिए अपने पोर्टफोलियो को, फरवरी तक के लिए आपको प्रॉफिटेबिलिटी का मजा आ जाएगा। तो यहां पर घबराने की जरूरत नहीं है। अब रेलवे के तीसरे स्टॉक की तरफ बात करें जिसको फोकस करना है वो है राइट्स। तीन सौ दो रुपये चल रहा है, इन लेवल्स पर से लेके दो सौ अस्सी तक में एकुमुलेट करके लीजिए। फरवरी का टारगेट रहेगा, उससे पहले जवाब मत पूछिएगा, आपको सबके लॉसेस रिकवर करके प्रॉफिट ये स्टॉक सारे दे देंगे। तो यहाँ पर रेलवे पे बड़ा धमाका यही है कि आज जो स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, जो रेंज मैं बता रहा हूँ, इस रेंज को जब आए, कल मार्केट गिर जाए ले लीजिए, एक हफ्ते बाद गिर जाए, जो रेंज आती है बिना रेंज के नहीं खरीदना है, पैसा इकट्ठा करके अपने पास ही रखिए तब तक। तो यहाँ पर इनको एकुमुलेट करिए और फरवरी तक इनके मजे वापस देखिए।
चलिए, तो ये रेलवे राय पे राय है, सबके आपको लेवल्स बता दिए गए हैं, बता दिया गया है कि अभी जो है थोड़ा इंतज़ार करना है, फरवरी तक का इंतज़ार आपको करना पड़ सकता है। यहाँ पर किन से दूर रहना है, किन लेवल्स पे एंट्री करनी है। रेलवे को लेकर के मुझे लगता है काफ़ी स्पष्ट रूप से आपने अपनी राय दी है। अब आपने जिक्र डिफेंस का किया था, तो HAL पर लेकर के शुरुआत करते हैं और HAL पे बावन सौ के भाव पर रचित सक्सेना जी ने ले रखे हैं और रचित सक्सेना जी के साथ साथ HAL के साथ साथ बाकियों पर भी हम आपकी चर्चा, आपकी राय जानना चाहेंगे। लेकिन मझगांव पे चाहें तो हल्की टिप्पणी कर दें, लेकिन आज हम बजिंग स्टॉक्स में भी इसको डिस्कस करेंगे, लेकिन ठीक है, इस पर भी टिप्पणी कर दीजिए क्योंकि हम ये दोनों सेगमेंट अलग अलग जाते हैं। तो कैसे देख रहे हैं रक्षा के अंदर, क्या कुछ हल्की हल्की रिकवरी दिखाई दे रही है जो हमने HAL में देखी, उससे ज़्यादा मझगांव में आजकल देखने को मिल रही है। बाकियों के अंदर हम देख रहे हैं कि चाहे वो जीआरएससी हो, वहाँ पर हम देख रहे हैं कि रिकवरी आती हुई दिखाई दे रही है। क्या ये समय है ऐसा कि और एवरेजिंग करनी चाहिए या अभी थोड़ा सा वेट एंड वॉच की भूमिका में रहना चाहिए?
देखिए विपुल जी, Money9 को जो लोग फॉलो कर रहे हैं उनका तो ये हम लोग कहते ही हैं कि उनको बेस्ट सोल्यूशन देंगे इंडस्ट्री का। हम हवा में उड़ता हुआ तीर नहीं पकड़ते हैं और उस तीर से भी अगर निशाने पे जाना हो तो उस पर चढ़ने की सवारी का दम रखते हैं। तो अभी के हिसाब से दो स्टॉक्स तो अब आप अपने पोर्टफोलियो में देखना बंद कर दीजिए। मैंने कुछ दिन पहले कहा था, एक था HAL, दूसरा आपने मैसडॉक का नाम लिया। इन दोनों को अब वापस से जब HAL चौवन सौ पहुंचेगा मुझे याद करिएगा, और पहुंच जाएगा जल्दी। जिस तरीके से जियोपॉलिटिकल टेंशन अभी भी कुछ सॉल्व नहीं हुआ, उसकी वजह से दो तीन प्रॉब्लम्स कंपनी को फेस करनी पड़ी, कुछ पार्ट्स या कुछ एक्सपोर्ट इंपोर्ट को लेकर थोड़ी दिक्कतें आई, इसकी वजह से थोड़ा सा रुकावट देखी। लेकिन इसका मतलब नहीं है कि स्टॉक थक गया, मर गया, हो गया, अब नहीं जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपके पास क्या ऑप्शन है, आप जिसके अलावा दूसरा कुछ बाय करेंगे वहां फंस जाएंगे। तो बेटर है इस स्टॉक को कंटिन्यू रखें और इस पे दूरी मत बनाइए, इसके साथ डटे रहिए। पहला लेवल सब आपने बात करी है, मैं डिफेंस काउंटर के एक एक लेवल की बात करता हूँ।
बिल्कुल।
BDL पहला, भारत डायनेमिक्स। इस समय भारत का डायनेमिक्स तो थोड़ा खराब है स्टॉक मार्केट का, लेकिन उस डायनेमिक्स को और अच्छा करने के लिए BDL को 1050 के लेवल पर जब मिलता है खरीदने से मत चूकिएगा। चॉइस आपकी होगी, जब चाहे 1200 पे निकल जाइए, 1250 पे निकल जाइए, भूल गए तो 1400 तक की लड़ाई यहाँ पर कर सकते हैं। दूसरा स्टॉक है, आपने BEML की बात कर लेता हूँ, BEML की मैं बात कर रहा हूँ। ये चल रहा है 4000 के पास, 3800 पे जब मिलता है खरीद लीजिए, बयालीस पैंतालीस सौ ये सब छोड़ दीजिए। जो मंदी वंदी के दौर के लोग बात करते हैं ना, कोई ऑप्शन नहीं, जिस दिन चलने लगेगा 10-20% बढ़ जाएगा, फिर सारे लोग कहेंगे डिफेंस लो, डिफेंस लो, डिफेंस लो, उस दिन आप कहोगे आप क्या ले, आप तो उड़ गया, यही होने वाला है। तीसरा स्टॉक
BEML पे क्या टारगेट बताया आपने?
BEML 4000 जो अभी चल रहा है, इसको 3800 पे लेना है और 4400 का टारगेट।
हाँ ठीक जी।
दूसरे टारगेट की तरफ चलते हैं, BEL. इसकी तरफ तो ज़्यादातर लोग रुझान रखते हैं, लेकिन मुझे ये पता नहीं क्यों जब 275 का भाव आता है तो बड़ा अट्रैक्ट करता है, लेकिन 300 पर मैं थोड़ा अब निकाल भी लेता हूँ, बार बार प्रॉफिट बुक करने की भी राय देता हूँ।
बिल्कुल।
तो यही चाल अभी चलते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें अग्रेसिव नहीं होते हैं। पारस डिफेंस एक स्टॉक है जिसे आप डिफेंस में यूज़ करते हैं, उसको 1022 चल रहा है, लेकिन इसको 950 के आसपास लेना है, यानी थोड़ा और 2-1% का करेक्शन आ जाए, एकुमुलेट कर लेंगे। इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम रखिएगा, जिन और की क्वांटिटी उनको इंक्रीज रखिए।
क्या रेट बताया सर आपने एंट्री के, एक बार फिर से बता दीजिए।
पारस डिफेंस आपको लेना है 950 पे और टारगेट होगा इसका 1150 रुपए का, स्टॉप लॉस होगा इसका 850 रुपए का, लेकिन इसकी क्वांटिटी वेटेज डिफेंस काउंटर में सबसे कम रखना है।
नौ सौ पचास कम,
कोचिन शिपयार्ड की बात कर लेते हैं। देखिए कोचिन शिपयार्ड से तो रास्ता बंद हो रहा है, थोड़ा सा रुकावट है, अभी भी 1400 और 1380 तक के लक्ष्य आ सकते हैं, लेकिन 1800 पे याद होगा मैंने पिछले प्रोग्राम में विपुल जी जब आपके साथ बैठा तो मैंने कहा था कि कहीं ना कहीं से ये मुझे अब अच्छा नहीं लग रहा है, 1850 का इंतजार कर रहा था, गिर जाएगा तो वहां पे निकलना बनता, उनको निकाल के जो बताए उनमें एकुमुलेट कर लीजिए, यानी डिफेंस से डिफेंस में ही चले जाते हैं।
बिल्कुल।
एक जीआरएससी जिसे आपने सुना होगा वो वापस से 1950 के लेवल आएंगे, लेकिन अभी चल रहा है 1810 रुपए, खरीदारी नहीं बनती, खरीदारी बनती है इसकी 1750 रुपए के पास, उससे पहले यहाँ पर खरीदारी नहीं करनी। और एक स्टॉक और है जो कि थोड़ा कम लिक्विड है लेकिन डिफेंस काउंटर से ही इंक्लूडेड है, वो है मरीन इलेक्ट्रिक।
हम्म,
थोड़ा सा आ, इस पर कम एक्सपोजर रखिए, लेकिन 220-230 रुपए के पास चल रहा है। इन लेवल्स पर अगर आप 200 के स्टॉप लॉस से लेते हैं तो 280 के लक्ष्य ये आपको थोड़ी तेजी में दिखा सकता है। तो ये आपके पास ऑप्शंस हैं डिफेंस के, पूरी बास्केट मैंने कवर कर दी, अगर कोई छूटा हो तो आप बताइए, हम उसको भी कवर कर लेते
ठीक, बिल्कुल बिल्कुल। तो एक बार फिर से ज़रा रिपीट कर देते हैं फटाफट। BDL खरीदारी करनी है आपको 1050 के आसपास, 1200 के लक्ष्य के लिए। BEML अड़तीस सौ के आसपास जब मिले तो खरीदिए और आपको चौवालीस सौ तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। BEL की बात करें अगर तो दो सौ पचहत्तर रुपये के आसपास खरीदिए और यहाँ पर आपको तीन सौ रुपये तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। पारस डिफेंस में कहा गया है कि पोजीशन आपको हल्की रखनी है, बहुत अग्रेसिव नहीं रखनी है। अगर आपके पास है या अगर आप एवरेज करना चाहते हैं या नया खरीदारी करना चाहते हैं 950 के आसपास कीजिए, ग्यारह सौ पचास के आसपास के लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं। कोचिन शिपयार्ड को फिलहाल के लिए अवॉइड करने की सलाह है। मरीन इलेक्ट्रिक में 220 के आसपास अभी आप खरीद सकते हैं दो सौ रुपये के स्टॉप लॉस के साथ और दो सौ अस्सी रुपये तक के लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं। आ, यही कहानी है रवि जी, कुछ गलत तो नहीं कहा?
हैं। देखिए विपुल जी, मैंने ऐसे थोड़ी ना आपको अमिताभ बच्चन कहा है, ऐसे थोड़ी आप, और वैसे भी आपके जब मुंह से निकलता है तो पता नहीं क्यों मुझे भी सुनने में मैं भूल जाता हूँ, तो ये तो आपकी खास बात है और अच्छा है लोग आपको आ, आ, जो है जिस तरीके से पसंद करते हैं और आपके साथ शो करने में जो मज़ा आता है उसका एक अलग ही आनंद है।
अरे नहीं नहीं सर, अरे सर, अरे नहीं नहीं नहीं, ये
बस आप लोग धैर्य रखें, हम भी उतने ही दुखी हैं, हम भी उतने ही खुश होंगे जितना आपको प्रॉफिट आएगा।
बिल्कुल
और एक बात और, दिवाली से पहले दिवाली के पटाखे का खर्चा निकालने की जिम्मेदारी मेरी, वो निकलवाऊंगा।
वो निकल जाएगा। ये इससे अच्छी बात क्या होगी कि दिवाली से पहले दिवाली के पटाखों का खर्चा निकल जाए। और इसी बात पे सत्रह सौ के ज़्यादा, साढ़े सत्रह सौ, इवन अट्ठारह सौ के करीब जो है दर्शक जो है वो लोग कम देखने लगे।
मतलब मैं थोड़ा बीमार हुआ तो लोग कम देखने लगे हैं, मतलब।
आप जो लेकिन, लेकिन फिर भी अभी अट्ठारह सौ दिवाली की तैयारी में भी लोग बिजी होंगे, पुताई करवानी है, सफाई करनी है।
और नहीं देखो दिवाली की तैयारी करनी है, लेकिन अपने पोर्टफोलियो को तो रिव्यू करना है, तो आधे घंटे एक घंटे आप लोगों को लाइव होना है ज़रा। तब तक एक रिक्वेस्ट है मेरी, वैसे मैं देखिए इस तरह से हाथ जोड़ के ये नहीं कहता हूँ कि भैया मेरा पहले फर्स्ट सब्सक्राइब कर लो, लॉग इन कर लो, दिखा लो, उखा लो, लोगों का भला कर दो। यही मैं भी चाहता हूँ, मैं भी यही भला कर रहा हूँ। मेरी टैगलाइन ही यही है कि आप हमारे साथ आत्मनिर्भर बने तो बेटर है। आप इसको एक बार स्टेटस पे अपने कुछ मत करिए, आपके पास ऐसा हो ही नहीं सकता। विपुल जी आपके पास कितने ग्रुप है?
नहीं, कई सारे ग्रुप, दसियों ग्रुप होंगे, सही बात।
दसियों ग्रुप है, कम से कम दो तीन चार हज़ार लोगों को तो आप आपके ग्रुप में होंगे ही होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो बस ये चार हज़ार के नंबर्स तक आप लोगों को पहुंचाना है और अपने ग्रुप पे इस लिंक को शेयर कर दीजिए। रिक्वेस्ट है, स्टेटस डाल दीजिए, दस मिनट बाद स्टेटस डिलीट कर दीजिएगा, मेरी शक्ल नहीं अच्छी लगे तो, लेकिन कम से कम ऐसा कर दीजिए। देखिए मैंने बताया ना, अगर मेरे पास यहाँ कैमरा किसी दिन मैं एक रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा, पीछे से हमारे कैमरामैन भाई भी मुस्कुरा रहे हैं, एक गेस्ट भी मेरे साथ में आए थे, वो भी आज स्टूडियो को विजिट करने के लिए आए हैं। विपुल जी, पूरी टीम इधर बैठी हुई है और पीछे की जो टीम है, एडिटिंग टीम है, उसको तो मैं आपको बता ही नहीं सकता कि वहाँ पर कौन-कौन बैठे हुए हैं <laughs> और वो एक-एक बातों को कान में पीछे से बोल भी देते हैं। अगर मैं कुछ बोल देता हूँ तो मुझे लगता है इतने लोगों की मेहनत लग रही है और हम निस्वार्थ सेवा कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग स्टेटस शेयर करें।
बिल्कुल बिल्कुल स्टेटस लगाइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, यही हमारा निवेदन है और यही हमको ऊर्जा भी देता है। और Money9 के परिवार को और ज़्यादा विस्तार दीजिए। चलिए, इन सब के बीच में हमारे साथ रवि रंजन जी हमारे साथ शायद जुड़े हुए हैं। रवि जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
नमस्कार सर, कहाँ से बोल रहे हैं, कैसे हैं आप?
सर बहुत बढ़िया है, आप कैसे हैं?
बस सर आपसे बात हो गई, बहुत अच्छे हो गए, जितना थोड़े बहुत दुखी थे तो वो भी ख़त्म हो गई बातें। बताइए सर, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
सर हम आरा बिहार से बोल रहे हैं सर।
आरा बिहार से बोल रहे हैं। चलिए बहुत शानदार बात, और ये अच्छी बात है कि आप भी रवि हैं, हमारे मेहमान भी रवि हैं, तो हर तरफ उजाला ही उजाला फैल रहा है। बताइए सर, क्या सवाल है आपका?
सर मेरे जेके बैंक के सर 200 शेयर है एक सौ ग्यारह के रेट पर सर, रवि सर के कहने पर लिया था।
अच्छा, जेके बैंक के एक सौ ग्यारह, ग्यारह के भाव पर
दो सौ शेयर सर, दो सौ शेयर सर।
दो सौ शेयर एक सौ कब तक होल्ड कर सकते हैं?
सर छः महीने तक।
छः महीने तक होल्ड कर सकते हैं। चलिए, अभी आपको हो रहा है ग्यारह पाँच सोलह रुपये का नुकसान पर शेयर। बैंकों की हालत क्या हो गई है कुछ समझ में नहीं आ रहा है, और ख़ास तौर से जो मिड कैप पीएसयूज बैंक हैं या मिड कैप बैंक हैं उनमें समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर ना तो वैल्यूएशन का खतरा है ना बाकी चीज़ें हैं। कुछ एक जो नतीजे आए हैं वो भी अब तक अच्छे ही आ रहे हैं, एक दो बैंकों को छोड़ दिया जाए जिन पर पहले से ही कंसर्न थे, तो काफ़ी कुछ ठीक है, लेकिन उसके बावजूद जो आशंकाएं हैं भविष्य को लेकर के वो कहीं ना कहीं बैंकों की चाल को परेशान कर रही हैं। रवि जी आपकी टिप्पणी क्या होगी? एक सौ ग्यारह पे ले रखे हैं इन्होंने।
देखिए, इन्होंने आरा की याद दिलाई और मुझे आरा की इसलिए याद आई कि एक बार मैं विज़िट करने पटना गया था, तब आरा भी गया था और आरा हमारे फैमिली मेंबर्स भी हैं, तो बड़ा दिल जुड़ जाता है। और जिस जोश में रवि सर ने बात करी ना, एकदम जोश ही आ गया कुछ।
बिल्कुल।
मैं तो एक मिनट के लिए वापस आरा स्टेशन पर ही पहुंच गया था।
ओहो,
तो बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग ऐसी बातें करते हैं। और देखिए, स्टॉक मार्केट में थोड़ा उतार चढ़ाव तो चलेगा। हमने बिड किया था कि जब इलेक्शन हो जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर के, तो ये स्टॉक कम से कम 150-60 की रैली दिखाएगा। फंडामेंटल में कुछ चेंज नहीं हुआ, लेकिन मार्केट में थोड़ा चेंज आया तो उसका एक करेक्शन है। लेकिन घबराने की बात नहीं, छः महीने का व्यू है, वापस 135-40 आ जाएगा। खरीदना कहाँ पर है वो लेवल बता देता हूँ, थोड़ा एकुमुलेट कर लीजिएगा। देखिए, जो इस तरीके के कैश रिच स्टॉक है ना, उनमें नुकसान लेने के बजाय स्ट्रैटेजी बदल के थोड़ा दिन फंसे रहिए, दुखी रहिए, बाद में इस मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर निकलिए, लोगों को ज़्यादा अच्छा लगता है। तो फिलहाल नब्बे और अट्ठासी रुपये के आसपास आता है, तो थोड़ा एवरेज कर लीजिएगा, कम से कम बीस परसेंट पोजीशन और इंक्रीज, दो सौ शेयर हैं तो बीस शेयर और ले लीजिएगा।
ठीक, तो ये बात जे के बैंक पर रही। आ, सर, लेकिन एक और शेयर है जिसने बहुत परेशान किया हुआ है और अभी भी परेशान कर रहा है, और रवि वायरल जी, ये भी रवि हैं, अच्छा उनका भी प्रश्न है इस पर। कह रहे हैं good afternoon Ravi sir and Vipul sir, इनके पास NHPC पड़े हुए हैं सर 101 के भाव पर, और एक हमारे और दर्शक थे, इन्होंने 110 पे ख़रीदा हुआ है। तो इस तरीके से बहुत सारे सवाल हैं, सबके नाम लेना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन NHPC का क्या करें आप? और NHPC के साथ साथ थोड़ा पावर कंपनियों पे भी बात करना चाहेंगे, लेकिन पहले शुरुआत NHPC से करेंगे। अभी क्या करना चाहिए लोगों के लिए? एक क्वार्टर हो गया और ये शेयर पहले तो 90 से 100 के बीच में परेशान कर रहा था और फिर धीरे धीरे करके इसने नब्बे का लेवल लेवल तोड़ का लेवल भी तोड़ दिया। बहुत लोग कह रहे हैं कि चार्ट्स पर जो है ये साठ रुपए तक आ जाएगा। आपकी टिप्पणी क्या है, आप क्या करें NHPC पे?
देखिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं लोग, और ये पिछहत्तर तक के आसपास तक के लेवल दिखा सकता है। लेकिन आज के दिन में आपके इसी प्रोग्राम में जैसे मैंने आपको दो तीन स्टॉक्स बताए थे एसआईपी के लिए, एक स्टॉक पहले भी लिया था, गेल का याद होगा आपको बताया था।
गेल का
देखिए क्या बात है विपुल जी, आपकी मेमोरी भी इतनी शार्प है कि आपको याद आ जाता है।
नहीं,
मैंने बोला भी नहीं और आपने एसआईपी के नाम से याद कर लिया।
बिल्कुल बिल्कुल, एसआईपी के नाम से गेल का नाम जो है बहुत लोगों को प, को पता है कि नहीं, अगर एसआईपी है तो रवि जी ने बोला हुआ है गेल। फॉलो करते हैं आप लोग, टिप्पणी करते हैं, आप नहीं भी रहते हैं तो भी कि रवि जी ने कहा है एसआईपी करने के लिए।
जी,
जी सर,
तो बस एसआईपी में तीन स्टॉक आज पावर के मैं दे रहा हूं, इनको आप नोट कर लीजिए। दे दूं?
जी बिल्कुल बिल्कुल, आगे बढ़िए।
अच्छा चलिए, तो तीन स्टॉक में से पीछे से कमलेश जी ने को मैं अभी कॉल नहीं दे पाया था, तो उसमें एक कॉल यहाँ पर कमलेश जी और आप डाल दीजिएगा, वो है इस समय Tata Power की।
जी
तो Tata Power आपके चुन चुन के स्टॉक का है, उस पर आपको ले लेंगे।
जी
और करंट लेवल यानी जो 460, 455, 450 है, यानी आप 455 एक एवरेज, 460 एक एवरेज प्राइस ले लेते हैं। इस प्राइस पर इसको बाय करना है, टारगेट होगा 550 का और स्टॉप लॉस इसका होगा यहाँ पर 430 रुपए का। तो ये रेंज से Tata Power चुन चुन के स्टॉक का कॉल मैंने दिया है, इसको प्लीज़ आप लोग ऐड, आप ग्राफिक्स में एक बार डाल दीजिएगा, जिससे कि आसान होगा।
ठीक,
और आप लोगों के लिए मौका है Power Grid, Tata Power और NHPC पे एसआईपी करने का।
क्योंकि पावर की डिमांड कम नहीं होने वाली, पावर की डिमांड तो और बढ़ेगी। और ये स्टॉक्स अब जिस जगह पे मिल रहे हैं, इस जगह से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बेटर नहीं, बेस्टम बेस्ट है, इससे ज़्यादा कुछ हो नहीं सकता। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप एसआईपी पे तीन से पाँच साल के हिसाब से अगर स्टॉक लेना चाहते हैं, अपने बच्चे का भविष्य बनाना चाहते हैं, अपने लड़की की शादी के लिए कुछ सोच रहे हैं, सोना तो पहुंचेगा नहीं अब आपके पास, तो सोने को खरीदने के लिए पावर ही चाहिए, और पावर कहाँ जाएगा, वही सोना खरीदवाएगा। तो यहाँ पर आपको इन स्टॉक्स में एसआईपी रखना है और हर महीने धीरे धीरे करके हज़ार दो हज़ार रुपए की एसआईपी करते हुए चलते रहिए, भूल जाइए मार्केट को, आप मल्टी बैगर रिटर्न्स कमाएंगे इन स्टॉक्स से।
मल्टी बैगर रिटर्न मिलेंगे तो इनमें आपको एसआईपी करनी है। आ, सर हमारे साथ एक दर्शक हैं, उनसे बातचीत करें उससे पहले ज़रा एक शेयर ऐसा है जिस पर रोज़ सवाल रहते हैं। एक तो है IREDA. IREDA को लेकर के पावर में हमारी बात नहीं हो पाई, आपने सबका जिक्र कर दिया, तो IREDA पे भी थोड़ी सी टिप्पणी अगर हो जाती, यहाँ पे क्या करें और यहाँ का भविष्य आपको कैसा लग रहा है?
देखिए IREDA का सोल्यूशन ही मैंने दे दिया। चलिए फिर अब आप ये आप मेरी ना सारी प्राइवेट स्ट्रेटजी लीक करा देते हैं, समझ नहीं आता विपुल जी कि आप आप कहाँ से अंदर मन से झांक लेते हैं, ये बहुत डिफिकल्ट है।
नहीं नहीं हाँ।
बल्कि मैं इसको थोड़ा सा अवॉइड रख रहा था, मैं सोच रहा था कुछ तो अपने स्पेशल क्लाइंटों के लिए बचा के रखो, आप वो भी लीक करा देते हैं। तो फिलहाल IREDA के सौदे को कर लीजिए एग्जिट और उसकी जगह पे ले लीजिए NHPC और चेंज कर लीजिए। ये पोजीशन चेंज करनी है अगले छः महीने के लिए, छः महीने के बाद, लेकिन लेकिन फिर से सुन लीजिए, ये सिर्फ छः महीने के लिए चेंज करा रहा हूँ। छः महीने बाद हो सकता है जो भी IREDA का करेक्शन आए उस पर वापस चढ़ जाए, लेकिन अभी फिलहाल IREDA से दूरी, NHPC पे बाय, और ये सिचुएशन छः महीने के बाद कुछ रिव्यू करेंगे तो अपनी पोजीशन IREDA से काट के आप लोग शिफ्ट कर लीजिए NHPC पे। क्यों करा रहा हूँ? रीजन नंबर वन, पहली बात है प्राइस के हिसाब से देखता हूं तो मेरी एक के बदले दो क्वांटिटी खरीदेंगे, जिससे कि दो क्वांटिटी का मतलब है अगर थोड़ा बहुत चला, जैसे ही ये वापस सौ आएगा, पंद्रह रुपये अगर बढ़ गया तो आपको पंद्रह दूनी तीस परसेंट का रिटर्न रिकवर करा देगा, जो लॉस है आपका वो रिकवर करा देगा। IREDA अगर चलता है तो वो 225 के ऊपर नहीं जाएगा, यानी 10-15 रुपए के रेंज बढ़ने के बाद थक जाएगा, जो कि 10 परसेंट ही होता है। तो कंपेयर पीयर कंपैरिजन रेशियो यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट है, स्ट्रैटेजी बदलने की ज़रूरत है, IREDA से निकलने की ज़रूरत है, बाय करने की ज़रूरत NHPC.
चलिए, तो ये राय फिलहाल IREDA पे निकल कर आती है। चलिए हमारे साथ टूपान जी जुड़ चुके हैं बातचीत करने के लिए। टूपान जी को नमस्कार।
नमस्कार सर, विपुल सर जी।
नमस्कार सर, कैसे हैं?
बहुत अच्छा है सर, आपने हमारा कॉल लिया, बहुत अच्छा, खुशी हो रही सर।
अरे सर, हमको आपसे बात करके बहुत खुशी हो रही है। बताइए कैसे हैं आप और क्या सवाल है आपका?
सर खेती बाड़ी का कार्य करते हैं तो सर आपका चैनल देख रहे हैं एक महीने से बहुत अच्छा मतलब आप जो दोनों जो राय देते हो जो स्टॉक मार्केट से जुड़ी हुई सर दिल से देते हो मतलब कि मतलब इच्छा होता है कि मतलब और इन्वेस्ट करें आपके बताए हुए स्टॉक में।
Thank you sir. और तूफान जी, आपको सही बताया, आपसे बात करके इतनी खुशी हो रही है कि आप जैसे लोग जो किसानी कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं, वो भी शेयर बाज़ार को समझ रहे हैं और शेयर बाज़ार में पैसे लगा रहे हैं। इससे बड़ा अचीवमेंट Money9 के प्रयास का और कुछ हो नहीं सकता। बाकी लोग कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, वो एक अलग विषय हो सकता है, लेकिन अगर देश का किसान, देश का मजदूर भी अगर भारत की अर्थव्यवस्था से सीधे सीधे जुड़ता है तो इससे बड़ा अचीवमेंट हम लोगों के लिए कुछ नहीं हो सकता। क्यों रवि जी?
देखिए, मैं तो एक ही चीज़ कह सकता हूँ ये आपके लिए तूफान जी कि आप हमारे अन्नदाता हो और अन्नदाता जो भी दे वो सब कुछ प्रसाद होता है, इसलिए आपसे बड़ी पदवी इस दुनिया में कोई रख नहीं सकता।
बिल्कुल
ये मैं कहने के लिए नहीं कह रहा, ये मैं दिल से मानता हूँ, क्योंकि मैं भी एक किसान का ही बेटा हूँ। मेरे फादर प्रोफेसर ज़रूर हैं, लेकिन मैं भी अभी भी खेती से उतना ही जुड़ा हुआ हूँ जितना ज़मीन से जुड़ा हुआ हूँ। इनफैक्ट कोशिश ये रहती है कि मैं साल में एक अपडेट भी देता हूँ जब कोई भी एमएसपी बढ़ती है या कुछ ऐसा होता है जिससे कि किसान भाई बहनों को हमारे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। तो इस तरीके की चीज़ें मैं आप लोगों की जागरूकता के लिए ही करता हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप इतना आप हमें मानते हैं, लेकिन अन्नदाता आप हैं तो हमारी सेवा, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आपकी सेवा ज़्यादा से ज़्यादा कर पाएँ।
बिल्कुल बिल्कुल
मार्केट में बिल्कुल बने रहिए, अच्छे से इन्वेस्ट करिए और अपने भविष्य में अपने बच्चों को उतना ही पढ़ाइए कि वो भी एक नया मुकाम बना सके।
बिल्कुल। क्या सवाल है सर आपका?
वो स्टॉक है सर IOCL है एक सौ अड़सठ के भाव में तीस शेयर और हैप्पीज माइंड है मेरे पास दस स्टॉक एक आठ सौ तीस के भाव में क्या निकल जाऊँ या सर बना रहा हूँ इन्हों
IOCL आपने एक सौ अड़सठ पे लिया हुआ है, आज पौने तीन परसेंट जो है वो नीचे है। और दूसरा आपने हैप्पीएस्ट माइंड किस भाव पे लिया हुआ है सर?
आठ सौ तीस।
830 पे। चलिए पहले जरा IOCL पे बात कर लेते हैं। IOCL के साथ समस्या एक ही है कि वॉलेटिलिटी बहुत रहती है, जब जब ऊपर नीचे कच्चे तेल के भाव होते हैं तो इसका पे असर पड़ता है। हालांकि आज का क्रूड का भाव जो है वो नीचे आया था, लेकिन उसके बावजूद शेयर में दबाव देखने को मिल रहा है। और आपने थोड़ा सा ऊपर लिया सर, ये आपकी थोड़ी सी गलती रही, लेकिन ठीक है, ज़्यादा ऊपर नहीं है, एक सौ अड़सठ पे लिया है सर, क्या करना चाहिए? दूसरा हैप्पीएस्ट माइंड पे इनकी टिप्पणी।
देखिए, बहुत बढ़िया लेवल पे लिया, एक सौ अड़सठ कोई बहुत बड़ा ऐसा बुरा लेवल नहीं है। एक्चुअली में तो इसको एक सौ अस्सी रुपये होना चाहिए, लेकिन क्रूड ऑयल की प्राइसेस का इम्पैक्ट है। 155 मैक्सिमम जा सकता है, एवरेज करना मत भूलिएगा। 30 शेयर को बढ़ाकर अरे डेढ़ सौ रुपया तो बचा ही लेंगे कुछ ना कुछ करके, तो खरीद लीजिएगा और इस शेयर को पचास तक ले जाइएगा। हैप्पीएस्ट माइंड आपने थोड़ा महँगा खरीदा है तो यानी कि आईओसी करना है वेट। हैप्पीएस्ट माइंड को काट कर अगर आप मेरी बात माने तो आप ले लीजिए बिरला सॉफ्ट। और कमलेश जी पीछे से फिर से दूसरा चुन चुन के stock Birla soft long term buy call पाँच सौ नब्बे रुपये पे बाय करना है, टारगेट है इसका छः सौ पंचानवे रुपये का और स्टॉप लॉस है इसका यहाँ पर पाँच सौ पैंसठ रुपये का। तो ये दो कॉल आपको मैंने दे दिए चुन चुन के, बाकी चुन चुन में अब ले लेंगे, लेकिन फिलहाल आपके लिए भी है कि आप यहाँ पर पोजीशन को चेंज कर लीजिए जिससे कि आप हैप्पीएस्ट माइंड के लॉस को भी रिकवर कर सकें और बढ़िया प्रॉफिट कमा सकें।
चलिए, तो ये राय निकल करके आती हुई और इस बीच कमलेश जी जो है, जो हमारे शो के प्रोड्यूसर हैं, वो ग्राफिक्स वगैरह तैयार कर रहे हैं ताकि आखिर में जो है उसको बेहतर तरीके से अपने दर्शकों को हम बता सकें। लेकिन 2100 से ज़्यादा दर्शक हमारे साथ इस समय खाली यूट्यूब के माध्यम से जुड़े हैं, तो आप लोग सभी दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही नंबर्स को आप लोग बढ़ाते रहिए और हम लोगों के उत्साह को भी। चलिए एक सवाल लेते हैं और उसके बाद से ज़रा रुख करेंगे बजिंग स्टॉक्स का, क्योंकि बॉस
वैसे हम लोग विपुल जी को क्या मांगते हैं? अच्छा, दर्शकों से क्या मांगते हैं हम लोग, आप बताइए।
बस यही उनका पार्टिसिपेशन, उनके उनका उन वो लोग हमें आ, सुनते रहें, हमारी बातों को माने। पहले तो पार्टिसिपेट करें कार्यक्रम में और दूसरा जो बातें सुन रहे हैं उस पर अमल भी करें।
जी बिल्कुल, बहुत छोट, देखिए कोई डिमांड हमने पैसे की नहीं करनी, हमने कुछ नहीं करना, हमें सिर्फ एक ही है कि आप जितना ज़्यादा इसको, इस वीडियो को आप शेयर करते हैं, जितना आप लिंक शेयर करते हैं, उससे क्या होता है ना, उत्साह बड़ा डबल हो जाता है। आप, आप मैं जान रहे हैं कि आप, मैं मेडिकली थोड़ा सा प्रॉब्लम में ज़रूर चल रहा हूँ, लेकिन मंडे मैं मिस नहीं करना चाहता, लेकिन आज ही आपके इस प्रोग्राम में कमिटमेंट कर रहा हूँ कि फ्राइडे इस बार फिर मैं अवेलेबल नहीं हूँ। <laughs> और तो उसके लिए पहले
ये ये आपने अच्छा कर रखा है। विवेक के शो में आप आते हैं, कहते हैं कि अगले शो में शायद मैं नहीं रहूँगा, और मेरे शो में आकर के कहते हैं कि मैं विवेक के शो में नहीं रहूँगा। ये बहुत अच्छी बात है सर, और ये अच्छी बात
नहीं, मैं आपको नहीं, लेकिन मैं आपको बता दूं विपुल जी, मैं इसमें कुछ हिडन नहीं रखना चाहता। एक्चुअली मैं, मैं फ्राइडे को इस बार एडमिट हो रहा हूं अपने चेकअप के लिए, तो इस वजह से उस दिन अवेलेबिलिटी नहीं है, तो इसलिए पहले से क्षमा मांग लेता हूँ।
नहीं नहीं सर, वो पहले पहले स्वास्थ्य लाभ आप लिए। जी जी
लेकिन आप लोगों प्लीज़ प्यार बढ़ाइए और थोड़ा से व्यूज़ बढ़ाइए। ये दो हज़ार इक्कीस सौ नंबर तो कब से चल रहे हैं सर, आप लोगों का पोर्टफोलियो रिव्यू करते करते हम लोग इतने आगे आ चुके हैं, तो थोड़ा सा अब इसको चार पाँच हज़ार नंबर ले जाइए।
नहीं, सही बात, सही बात,
क्या फालतू फालतू के चैनल पे लगे होंगे, थोड़ा सा कोई नाच देगा उसको दस हज़ार व्यूज़ बना देंगे। यहाँ पे पूरी जहमत के साथ, पूरी शिद्दत के साथ लगे हुए हैं, दो हज़ार व्यू देखने के बाद ऐसा लगता है कि हम ही थक गए हैं।
नहीं सही बात, नहीं नहीं बात सही कह रहे हैं आप, और इसमें कोई दो राय नहीं है। आ, एक दो सवाल खाली लेते हैं सर, उसके बाद से बजिंग स्टॉक्स का रुख करते हैं। तो आप, मुझे लगता है मैंने शायद सवाल पूछा था, नहीं पूछा था शायद। शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया पर सर एक सवाल है अंशुल जी का, और इन्होंने 280 पे ले रखे हैं। और एक सवाल जो हमारे दर्शक हैं, उन्होंने हमें काफ़ी पहले ही सौ रुपये भेजे थे, उनका सवाल मेरे दिमाग से लेना मिस हो गया था, और वो है मरीन इलेक्ट्रिकल, जिसका आपने जिक्र भी किया था। आ, कह रहे हैं कि आ, कह रहे हैं बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, आ, बताइए क्या करें। आ, मरीन इलेक्ट्रिकल में काफ़ी ज़्यादा लॉस में, इन्होंने भाव नहीं बताया है, ये थोड़ी सी गलती कर देते हैं। आ, ये वी एम जे ब्लॉक के नाम पे इन्होंने अपनी आईडी बनाई हुई है। क्या करना चाहिए सर, एम जे इलेक्ट्रिकल में लॉस में है, कह रहे हैं ऐसा शेयर बताइए दो तीन महीने में इसकी भरपाई कर दे। आ,
सर दो तीन महीने में तो यही भरपाई कर देगा। और विपुल जी जो इन्होंने सौ रुपये भेजे हैं ना, शायद आपको पाँच हज़ार रुपये भेजने पड़ेंगे, <laughs> क्योंकि ये मार्केट देखिए, मैंने पहले ही बताया, फिर से एक चीज़ समझिए, कंटेस्ट को समझिए, मैं भी या आप भी, जब मार्केट रिटर्न देगी तो ये सब जो आपने घोड़े पकड़ रखे हैं ना, ये ऐसे घोड़े हैं जो कि आपकी स्पीड से कहीं ज़्यादा तेज चलेंगे, तो तब तक आपको पेन देंगे।
हम्म,
अब 220-30 चल रहा है, आपने 240 पे ले रखा होगा या 241 पे ले रखा होगा, तो मुझे ऐसा लगता है कि घबराने की ज़रूरत नहीं है। 280 का टारगेट है, 20-30 रुपए अगर गिर जाता है तो पैनिक नहीं होना है, बने रहिए। और दो तीन महीने में अगर रिटर्न देगा तो यही देगा, दूसरा कोई स्टॉक लेंगे वो नुकसान ही देगा, तो ऐसा नहीं है, मुझे लगता है बने रहिए। दूसरा आपने शिपिंग कॉर्पोरेशन पे पूछा था, इस समय 220 से पहले बाय नहीं बनता, 275 के ऊपर रुकना नहीं बनता, यही रेंज है, जो रेंज में पहले आ जाए वही एक्टिंग कर लीजिए।
हम्म।
220 आता है तो बाय कर लीजिएगा, 275 आएगा निकल जाइएगा, अगर एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो निकलना है, नया कुछ खरीदना नहीं।